दोस्तों, Bihar Post Matric Scholarship को लेकर काफ़ी बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। वैसे तमाम छात्र छात्राओं के लिए जो बीसी ईबीसी वाले हैं, यहाँ पर कई सारे स्टूडेंट का हमने कमेंट देखा है कि जिन्होंने बीसी ईबीसी के लिए आप यहाँ पर देखते हैं कि इसके लिए आवेदन करने के लिए यहाँ पर क्लिक करना होता है। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने Website ओपन होता है और यहाँ पर आपको मिलता है मुख्यमंत्री पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए अप्लाई करने के लिए यहाँ क्लिक करें। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो काफ़ी बड़ी समस्या क्या हो रही है नए रजिस्ट्रेशन करते वक्त, जैसे आप जो भी डिटेल यहाँ पर डालते हैं वो सभी डिटेल तो एक्सेप्ट होता है, लेकिन इन सभी डिटेल को फिल कर कर जब आप आगे बढ़ते हैं, जो डॉक्यूमेंट आप अपलोड करते हैं वो डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं हो पा रहे हैं। दूसरा एक कारण ये भी है, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने पूर्व में रजिस्ट्रेशन कर दिया है, जिनको आईडी पासवर्ड मिल चुका है, वो चाहते फॉर्म को फाइनलाइज करना, फॉर्म को सबमिट करना, वो बच्चे भी फॉर्म को सबमिट नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि Bihar post matric scholarship portal पर अभी काफ़ी बड़ी समस्या स्टूडेंट के साथ हो रहे हैं। नए रजिस्ट्रेशन और जिनका यूजर आईडी पासवर्ड मिल चुका है उनको भी फॉर्म सबमिट करने का मौका नहीं दिया जा रहा है। तो ऐसे स्थिति में काफ़ी सारे छात्र छात्राएं परेशान हैं, उनके द्वारा लगातार कमेंट किए जा रहे हैं कि सर रजिस्ट्रेशन नहीं हो पा रहे हैं, मेरा आईडी पासवर्ड आ चुका, हम फॉर्म को फाइनलाइज नहीं कर पा रहे हैं, पोर्टल बंद हो चुका है क्या? तो ऐसे स्थिति में आपको क्या करना चाहिए, पोर्टल पूर्ण रूप से बंद है या आपको क्या करना है, वो सारी जानकारी हम आपको बताएंगे। देखिए, आपको बता दें, अगर Bihar Post Matric Scholarship का अगर नए रजिस्ट्रेशन या आपका जो लॉगिन कर कर फॉर्म को फाइनलाइज करना था, अगर पोर्टल बंद हो जाता तो यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार का जो है फॉर्म नहीं खुलता। मतलब कि अभी पूर्ण रूप से रजिस्ट्रेशन करने के लिए कुछ न कुछ टेक्निकल इशू चल रही है पोर्टल पर, कुछ टेक्निकल इशू को सही होने में आपको समय लग सकता है, क्योंकि आप जान रहे होंगे इसका लास्ट डेट जो था पहले 31/7/2023 तक ही था, तो अभी लास्ट डेट में भी कोई बदलाव नहीं की गई है। मतलब कि अभी तक लास्ट डेट बढ़ाने को लेकर कोई नोटिफिकेशन या यहाँ पर भी पोर्टल पर कोई डेट का अनाउंस नहीं किया गया कि आप कब तक फॉर्म को भर सकते हैं या आप जो है नए रजिस्ट्रेशन कब तक कर सकते हैं। देखिए, अगर मान लीजिए डेट ख़त्म भी हो जाता तो उन बच्चों को मौका ज़रूर मिलता जो पहले से पंजीकरण कर चुके हैं, जिसको यूजर आईडी पासवर्ड मिल चुका है, वो डायरेक्ट इन पोर्टल पर, इनके पोर्टल पर आकर डायरेक्ट वो लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करके वो जरूर फॉर्म को फाइनलाइज कर पाते। लेकिन यहाँ पर देखा जा रहा है कि वैसे बच्चे भी फॉर्म को फाइनलाइज नहीं कर पा रहे, तो इसका साफ मतलब ये है कि ये कहीं ना कहीं पोर्टल पर कुछ ना कुछ बग चल रही है, कुछ ना कुछ समस्या चल रही है। इन समस्या को सही होने का आपको इंतजार करना है। अगर नया रजिस्ट्रेशन नहीं भी होता तो पुराने कैंडिडेट जिनको यूजर आईडी पासवर्ड मिल गया है उनको मौका जरूर मिलता है। इस चीज़ को आप क्लियर समझिए, क्योंकि यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने की तिथि था, जिनका रजिस्ट्रेशन हो चुका था उन्हें जो है फॉर्म को फाइनलाइज करने की जो तिथि है वो तिथि से करीब जो है एक डेढ़ महीना दो महीना का समय जरूर मिलता है कि आप आगे जो है फॉर्म को फाइनलाइज कर पाएंगे। तो जिनका भी अगर अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया है, नया रजिस्ट्रेशन, या जिनका यूजर आईडी पासवर्ड आ चुका है, पोर्टल पर लॉगिन कर कर फॉर्म को जब फाइनलाइज करने जाते हैं तो आपको पर्सनल डिटेल पर ही रिडायरेक्ट कर देता है, या जो बच्चे नए पंजीकरण करने जाते हैं उनका डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं होता है, तो ये आप ना समझे कि आपके द्वारा कुछ समस्या हो रही है। ये आपके जैसे जितने भी छात्र छात्राएं हैं वो सबके साथ ये समस्या हो रही है, क्योंकि पोर्टल पर कुछ न कुछ काम चल रही है या पोर्टल पर कुछ न कुछ बग चल रही होगी, उसे सॉर्ट आउट जब तक नहीं किया जाएगा ये समस्या आपको देखने को मिलेगा। अब लास्ट डेट को लेकर आपके मन में कन्फ्यूजन है, तो हमने पूर्व के video में भी बताया था कि इसका लास्ट डेट अनऑफिशियल तौर पर आप समझ सकते हैं कि डेट बढ़ सकता है, लेकिन इसका कोई नोटिफिकेशन नहीं है। लेकिन उम्मीद रखिए ये जो अगर आपकी रजिस्ट्रेशन नहीं लेना रहता तो यहाँ पर ये फॉर्म नहीं खुलता, मतलब डायरेक्ट क्लियर पता चल जाता, लिख देता कि आपका रजिस्ट्रेशन क्लोज कर दिया गया है। मतलब ये खुल रहा है, डॉक्यूमेंट नहीं अपलोड हो रहे हैं, तो इसका मतलब है कि लास्ट डेट बढ़ सकता है। क्योंकि उम्मीद रखिए ये जो लास्ट डेट है आपको 10-15 दिनों का मौका मिले, 15 अगस्त तक आपको मौका मिले। फिलहाल इसका कोई अपडेट नहीं है, जैसे ही अपडेट आएगा तो पोर्टल पर इसकी जानकारी दे दी जाएगी, फिर आपको सारे जो फॉर्म है वो सही ढंगों से फिल होगा। तो ऐसे स्थिति में आपको 2-4 दिन आपको इंतजार करना है। और एक चीज़ यहाँ पर हेल्प डेस्क दिए गए हैं, हेल्प डेस्क पर आप क्या कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, अपनी समस्या का स्क्रीनशॉट आप इनको आप व्हाट्सएप के माध्यम से बता सकते हैं। इनके द्वारा आपके जो भी समस्या है उसे सॉर्ट आउट किया जाएगा और पोर्टल पर जो भी खामियां हैं उससे भी इनके द्वारा अपडेट किया जा सकता है। ये टेक्निकल टीम का नंबर यहाँ पर देखने को मिलता है जो कि हेल्प डेस्क के रूप में दिया गया है, इस पर आप ज़रूर व्हाट्सअप करें। तो जो आपकी परेशानी हो रही थी नए रजिस्ट्रेशन या लॉगिन करने में, हमने आपको क्लियर किया कि क्या समस्या है। मैं आशा करता हूँ ये video आपको पसंद आया होगा। अगर आगे की कोई भी अपडेट आती है इसकी जानकारी हम अपने टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आप तक अपडेट करेंगे। आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है और थोड़ा सा इंतजार करना है। अगर आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है तो बिल्कुल भी घबराना नहीं है, आपको मौका जरूर मिलेगा। अगर आपको रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया है तो आपको भी पेशेंस रखना, आपको भी मौका दिया जा सकता है। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।